सूर्य नीच राशि के हों या पाप प्रभाव में हो तो करें ये उपाय। अगर सूर्यदेव एक पाँच नौ घरों के मालिक हैं तो माणिक यानी रूबी रतन तांबे की अंगूठी में धारण करें। ये आपने तभी पहनवाना है जब कुंडली में सूर्य एक पाँच नौ के मालिक हों, अदरवाइज नहीं पहनवाना, क्योंकि सूर्य का जो रतन है ये बहुत गर्म होता है, सूर्य गर्म ग्रह है, तो अदरवाइज अगर ये किसी और घर के मालिक हुए तो थोड़ा नुकसान भी हो सकता है। अगर लगन लॉर्ड हैं और जो त्रिकोण के घर हैं उनके लॉर्ड हैं तो ये मानिक उसको हर हाल में फायदा ही देगा। और कौन से उपाय हम कर सकते हैं अगर किसी का सूर्य कमजोर होगा? उगते सूर्य की उपासना करें। सुबह सुबह जब सूर्य उदय होते हैं उस समय नित्य सूर्य को तांबे के लोटे में जल अर्पण करें और साथ ही पीले रंग के चंदन से अर्घ दें। <clears throat> उसमें कुछ पीला चंदन, कुछ जैसे फूल, लाल रंग के फूल वगैरह ऐड कर कर आप सूर्यदेव को अर्घ दे सकते हैं। सूर्य को जल देते हुए प्रतिदिन 108 बार मंत्र का जप करें। अगर मंत्र जप कर सकते हैं तब, अगर नहीं कर सकते तो सिंपल जल भी दे सकते हैं। अगर मंत्र जप करते हैं तो 108 बार करना है। ओम आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्, ये मंत्र है। <clears throat> हर रोज आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें या सुने। मांस और शराब को हाथ भी ना लगाएं, ना पिए ना किसी को पिलाएं। अगर सूर्य खराब है तो ये बहुत खराब हो जाता है। सूर्य नेगेटिव है तो मांस और शराब अवॉइड करना है, ना तो खुद यूज करना है ना ही अपने हाथ से किसी को देना है। सूर्य की दान देने वाली वस्तुओं में तांबा, गुड़, गेहूं, मसूर की दाल दान की जा सकती है। ये दान प्रत्येक रविवार या सूर्य संक्रांति के दिन किया जा सकता है। सूर्य ग्रहण के दिन भी सूर्य की वस्तुओं का दान करना लाभकारी रहता है। गुरुजनों, बुजुर्गों और माता-पिता की जितनी सेवा की जाएगी सूर्य का बल उतना ही अधिक बढ़ेगा। तुलसी के पौधे की सेवा करने से, हर शाम उनके सामने देसी घी का दीपक जलाने से सूर्य स्ट्रांग होते हैं।